आज हम Photoshop में Bump Map और Depth map को कैसे क्रिएट किया जाता है और उसका कैसे यूज़ करना है वो टेक्निक आज हम सीखेंगे। तो Bump Map और Depth map को क्रिएट करने के लिए मैंने एक ब्रिक वॉल के एक इमेज को Photoshop के अंदर पहले से ओपन कर रखा है। अब सबसे पहला जो काम हमें करना है यहाँ पर, लेयर पैनल को एक्टिव करेंगे यहाँ पर, जिसके लिए मैं शॉर्ट कमांड F7 का यहाँ यूज़ कर रहा हूँ और हमारी बैकग्राउंड लेयर की एक डुप्लीकेट कॉपी लेंगे, लेकिन उसके पहले इस बैकग्राउंड लेयर को हम यहाँ रीनेम करेंगे। तो बैकग्राउंड लेयर के ऊपर मैं डबल क्लिक करता हूँ यहाँ और ये डबल क्लिक करने के बाद न्यू लेयर का एक छोटा सा विंडो हमारे सामने ओपन हो गया है। इसको हम एक नाम देंगे यहाँ पर, ओके में हमने यहाँ क्लिक कर दिया। अब इस लेयर की हम एक डुप्लीकेट कॉपी लेंगे, जिसके लिए हम सबसे पहले अपने इस लेयर को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर और लेफ्ट क्लिक दबाकर इस लेयर को ड्रैग करके क्रिएट न्यू लेयर आइकन के ऊपर ऐसे ड्रॉप कर देंगे। तो इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बन गई। अब इसको भी हम रीनेम कर देते हैं यहाँ पर, इसके ऊपर डबल क्लिक किया, इसको हमने यहाँ रीनेम कर दिया Bump Map नाम से। अब इस लेयर को आपको सिलेक्ट करना है और फिल्टर्स में आपको जाना है 3D जनरेट Bump Map, यहाँ क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक करते ही जनरेट Bump Map का एक छोटा सा विंडो हमारे सामने यहाँ ओपन हो गया है, जिसमें हम लेफ्ट साइड में अपने Bump Map का प्रीव्यू देख पा रहे हैं और माउस के लेफ्ट क्लिक को दबाकर आप बिना माउस को रिलीज किए लेफ्ट राइट टॉप बॉटम ऐसे ड्रैग करेंगे तो ये 360 डिग्री में आप इसको देख पाएंगे ऐसे। और स्फीयर की जगह अगर आप किसी और शेप में इसे देखना चाहते हैं तो सिंपली ऑब्जेक्ट के अंदर यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हमें दिए हैं, तो इन ऑप्शन को आप सेलेक्ट करके वो Bump Map का प्रीव्यू आप उस शेप में देख पाएंगे। तो हम फिलहाल यहाँ पर यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं कर रहे हैं। और यहाँ राइट साइड में bump डिटेल में इन्वर्ट हाइट ये ऑप्शन मैंने टिक किया हुआ है। यहाँ पर ब्लर की जो वैल्यू है मैंने 2 टाइप किया है यहाँ पर, और जो डिटेल स्केल है यहाँ पर इसको हम यहाँ पर 90 टाइप कर रहे हैं। जैसे मैंने 90 टाइप किया तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये डिटेल हमें दिखनी शुरू हो गई और बैकग्राउंड में भी हम उस डिटेल को देख पा रहे हैं यहाँ। इसके बाद सिंपली ओके में हमें क्लिक करना है। यहाँ ओके में क्लिक करने के बाद लेयर पैनल को हम एक्टिव करेंगे यहाँ पर, जिसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज करेंगे F7। Layer panel active हो जाने के बाद Bump Map वाली जो लेयर है हमारी, इसमें हम थोड़ा सा कलर करेक्शन करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले हम लेवल्स का यहाँ यूज करेंगे, जिसके लिए मैं कीबोर्ड में शॉर्ट कमांड का यूज करूंगा कंट्रोल प्लस एल। लेकिन इस चीज का जरूर ध्यान रखिए कि Bump Map वाली लेयर आपकी सिलेक्ट हो तो ये शेडो जो सेक्शन है इधर पे लेवल्स में, इसको हम थोड़ा सा यहाँ ड्रैग करेंगे ऐसे, और जो हाईलाइट एरिया है इसको भी थोड़ा सा यहाँ पर ऐसा करेंगे और मिड वैल्यू को थोड़ा एडजस्ट करेंगे यहाँ। तो लगभग मैंने इसको कुछ इतना लगभग सेट कर दिया है यहाँ, और सिंपली ओके में हम यहाँ क्लिक करेंगे और थोड़ा सा ब्लर भी इसमें देंगे हम, जिसके लिए हम फिल्टर्स में जाएंगे, ब्लर, गॉसियन ब्लर और 0.5 रेडियस में इसका 0.5 ले रहा हूँ यहाँ, और सिंपली ओके में हम यहाँ क्लिक करेंगे। अब इसके बाद इस Bump Map को हम सेव करेंगे। सेव करने के लिए कंट्रोल ऑल्ट एस हम दबाएंगे और जहां पर भी आप सेव करना चाहते हैं वहां सेव कर लीजिए। तो इसको हम नाम दे देते हैं यहाँ पर।
ये हमने नाम दे दिया और सिंपली जेपीजी फॉर्मेट में आप सेव कर दीजिए इसे। क्वालिटी 100 हम रख रहे हैं यहाँ पर। ओके में क्लिक करेंगे यहाँ। फाइल को सेव करने के बाद हम ये जो टॉप वाली जो लेयर है हमारी Bump Map वाली, इसकी लेयर विजिबिलिटी को यहाँ ऑफ करेंगे और कलर मैप मास्टर जो है हमारा इसको सेलेक्ट करेंगे और इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी लेंगे, जिसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज करेंगे कंट्रोल प्लस जे। लेकिन कलर मैप मास्टर वाली जो लेयर है इसको आप पहले सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद कंट्रोल प्लस जे दबाएंगे और इसको हम दोबारा से रीनेम करेंगे। यहाँ पर यहाँ पर डबल क्लिक किया और जो कलर मास्टर मैप है हमारा इसकी लेयर विजिबिलिटी को यहाँ पर ऑफ कर देंगे और जो हमारी डुप्लीकेट कॉपी हमने बनाई थी कलर मैप मास्टर की इसको सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद हम विंडोज में जाएंगे, 3D यहाँ क्लिक करेंगे और 3D पैनल में create new 3D object, source में हम सिलेक्टेड लेयर इसको लेंगे और यहाँ पर 3D पोस्ट कार्ड और सिंपली क्रिएट में हम यहाँ क्लिक करेंगे। तो इसको हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये हमारी जो वो लेयर थी वो 3D लेयर में यहाँ कन्वर्ट हो गया है। अभी 3D स्पेस में इस इमेज को यहाँ देख पा रहे हैं तो ये 3D प्लेन हमारा यहाँ बना हुआ है। तो जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया, मूव टूल हमारा सेलेक्ट हो, इस चीज का आप ध्यान रखें, जिसके लिए आप शॉर्ट कमांड का यूज कर सकते हैं वी। और जैसे ही हमने मूव टूल को यहाँ दोबारा से सेलेक्ट किया तो ये 3D के पूरे पैरामीटर्स, इस 3D प्लेन के पूरे पैरामीटर्स और इस 3D स्पेस का पूरा पैरामीटर हम यहाँ देख पा रहे हैं। लेकिन उसके पहले ऑप्शन बार में हमें यहाँ पर कैमरा के कुछ पैरामीटर्स दिख रहे हैं, जिसमें orbit 3D camera, roll 3D camera, pan, slide और जूम। और बॉटम में अगर आप यहाँ देखेंगे ऑर्बिट 3D कैमरा, पैन और डॉली। तो इन ऑप्शंस का आप यूज करके अपने इस सीन को लेफ्ट राइट रोटेट कर सकते हैं, जूम कर सकते हैं। तो यहाँ पर बॉटम वाला जो सेक्शन है हमारा ऑर्बिट 3D कैमरा, यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा और हमारा यहाँ पर सीन ऑप्शन सेलेक्ट है, इस चीज का आप ध्यान रखिए। 3D पैनल के अंदर राइट साइड में भी हम देख पा रहे हैं, इधर 3D पैनल में जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये सीन ऑप्शन आपका सेलेक्ट हो। यहाँ पर आपको लेफ्ट क्लिक करना है और इसको ऐसे रोटेट करके देखना है। तो इसको हम रोटेट करके जब देख रहे हैं इसमें कोई भी depth हमें नहीं दिख रही, एकदम ये फ्लैट है। तो इसमें हम अब उस Bump Map को अप्लाई करेंगे जो हमने अभी क्रिएट किया था। तो इस 3D प्लेन को हम यहाँ सिंपली क्लिक करेंगे ऐसे, जिससे ये सिलेक्ट हो जाएगा यहाँ। इसके बाद जो हमने C M zero one mesh layer जो बनाई थी, जिसको हमने अभी 3D लेयर में कन्वर्ट किया, ये लेयर हमारी 3D पैनल में यहाँ पर सेलेक्ट है अभी। उसके नीचे हमें ये छोटा सा एक और लेयर दिख रहा है सी एम जीरो वन, इसको हमें क्लिक करना है यहाँ। और इसको क्लिक करने के बाद सिंपली विंडोज में हम जाएंगे, यहाँ पर प्रॉपर्टीज यहाँ क्लिक करना है, या फिर सिंपली ये राइट साइड में भी आप प्रॉपर्टीज देख पा रहे हैं। तो हम विंडोज में जा रहे हैं यहाँ पर सिंपली और प्रॉपर्टीज में हम यहाँ क्लिक करेंगे तो ये इस 3D प्लेन में जो हमने टेक्सचर अप्लाई किया था उसकी पूरी प्रॉपर्टीज हमें यहाँ दिखा रहे हैं, जिसमें डिफ्यूज, स्पेकुलर, ये सारी प्रॉपर्टीज हमें यहाँ दिखा रहे हैं, जिसमें हमें Bump Map में उस Bump Map को अप्लाई करना है जो हमने अभी क्रिएट किया था। तो ये Bump Map में आप यहाँ पर 10% इसकी वैल्यू देख पा रहे हैं। इसके साइड में आप यहाँ पर छोटा सा आइकन देख रहे हैं, यहाँ क्लिक करना है आपको। और इसमें जैसे हमने क्लिक किया, new texture, load texture, remove texture, generate bump map from diffuse, ये सारा ऑप्शन हमें यहाँ दिखा रहा है। तो लोड टेक्सचर में हम यहाँ क्लिक करेंगे और जो हमने टेक्सचर डिफाइन किया था Bump Map नाम से, इसको सेलेक्ट करना है।
और इसको सेलेक्ट करने के बाद सिंपली ओपन में हम यहाँ क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक कर दिया और ये जो bump की जो वैल्यू है इधर पे हम इसको 50 50 परसेंट टाइप कर रहे हैं। इसके बाद सिंपली हम 3D पैनल में यहाँ क्लिक करेंगे। अब 3D पैनल में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें लाइट सोर्स कुछ भी नहीं दिख रहा है, तो लाइट सोर्स नहीं दिख रहा है इसलिए हम क्या करेंगे, 3D पैनल में यहाँ पर क्लिक करेंगे बॉटम में न्यू इन्फिनाइट लाइट, इसमें क्लिक करना है आपको। इसमें क्लिक करते ही लाइट आते ही इस 3D प्लेन में, इस 3D वॉल में हमें depth दिखना शुरू हो गया। मूव टूल को आप एक बार क्लिक कर लीजिए यहाँ पर और अपने इन्फिनाइट लाइट को यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये हमें हमारा जो 3D लाइट है उसके पैरामीटर्स यहाँ पर दिखा रहा है, जिसको हम यहाँ पर लेफ्ट क्लिक दबाकर ऐसे अपने लाइट सोर्स को यहाँ पर रोटेट कर सकते हैं। तो मैं जैसे इसे रोटेट कर रहा हूँ हमें इस 3D प्लेन में वो depth दिखना शुरू हो गया इस ब्रिक के अंदर। और इस लाइट की इंटेंसिटी को कम ज़्यादा करने के लिए हम सिंपली यहाँ इन्फिनाइट लाइट में क्लिक किया हमने और प्रॉपर्टीज़ में हम यहाँ क्लिक करेंगे, या फिर आप विंडोज़ में जाइए प्रॉपर्टीज़ और इसकी इंटेंसिटी को हम यहाँ पर थोड़ा कम भी कर सकते हैं सर 70% तक, और इस लाइट को हम ऐसे रोटेट करके यहाँ पर देख सकते हैं। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ दिखाना चाहूँगा, आप फिर से 3D पैनल को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। 3D पैनल को सेलेक्ट करने के बाद हम अपने सीन को यहाँ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो ऑप्शन है हमारा ऑर्बिट 3D कैमरा, इसको सेलेक्ट करेंगे, इसको हम ऐसे पैन करेंगे। तो इसको जैसे हम पैन कर रहे हैं तो वो depth हमें यहाँ नहीं दिख रही है, लेकिन जैसे हम इसको फ्रंट व्यू से देख रहे हैं या किसी भी ऐसे एंगल से देख रहे हैं तो हमें यहाँ पर वो depth देख पा रहे हैं हम। इसको हम जैसे ही रोटेट कर रहे हैं यहाँ पर तो ये जो 3D प्लेन है हमारा, इसमें हमें depth नजर नहीं आ रहा है, वो bump की डिटेल हमें यहाँ नहीं दिख रही है। लेकिन जैसे हम सामने से देखते हैं और अपने इस लाइट सोर्स को ऐसे लेफ्ट राइट करते हैं तो हम उस depth को यहाँ देख पा रहे हैं। तो इसमें 3D depth रियलिटी में अगर हमें देखना है तो वो डिटेल हम यहाँ पर नहीं देख पा रहे हैं। तो अब हम एक एग्जाम्पल और देखते हैं जिसमें हम depth मैप को यहाँ पर इस 3D प्लेन में अप्लाई करके देखेंगे उसमें क्या रिजल्ट आता है। तो उसके लिए हम वापस से लेयर पैनल में जाएंगे, जिसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे लेयर्स के ऊपर, या सिंपली कीबोर्ड में F7 दबाएंगे आप, और आपकी ये जो लेयर है CM01 इसको हम डिलीट कर देते हैं यहाँ पर। और जो Bump Map वाली जो लेयर है इसकी लेयर विजिबिलिटी को मैं यहाँ ऑन कर रहा हूँ और सिंपली यहाँ पर मैंने क्लिक किया। अब 3D पैनल में हम यहाँ क्लिक करेंगे या यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर विंडोज़ में जाइए 3D 3D पैनल में क्लिक करने के बाद सोर्स में हम सिलेक्टेड लेयर, सिलेक्टेड लेयर हमारा Bump Map है यहाँ पर। 3D पैनल में दोबारा क्लिक करते हैं। 3D पैनल में सोर्स हम सिलेक्टेड लेयर लेंगे यहाँ पर और यहाँ पर मैश फ्रॉम Depth मैप यहाँ क्लिक करना है हमें, और यहाँ पर टाइप में हम प्लेन लेंगे सिंपली और क्रिएट में यहाँ क्लिक करेंगे। इसको क्रिएट करने के बाद ये कुछ इस प्रकार से इफेक्ट हमें दिखा रहा है। तो 3D पैनल में आप यहाँ पर सीन ऑप्शन आपका सेलेक्ट हो, सिंपली इस चीज़ का ध्यान रखिए, और मूव टूल आपका सेलेक्ट हो, और सिंपली हम यहाँ पर ऑर्बिट 3D कैमरा इसको इसके ऊपर माउस के लेफ्ट क्लिक को दबाकर ऐसे इस सीन को यहाँ रोटेट कर रहे हैं।
तो ये कुछ अजीब ही टाइप का हमें यहाँ पर दिख रहा है ये। तो अब हमें क्या करना है यहाँ पर, सिंपली अपने depth map वाला जो ऑप्शन है हमारा इसी 3D पैनल में, इसको सेलेक्ट करना है यहाँ, जिससे हमारा ये depth map सेलेक्ट हो जाएगा। ये प्लेन हमारा यहाँ सेलेक्ट हो गया। और जैसे ही मैं माउस का पॉइंटर जी एक्सिस के पास लेके जाता हूँ, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये जो येलो कलर का आइकन बन रहा है यहाँ पर जी एक्सिस में, स्केल अलोंग जी। तो यहाँ पर हमें लेफ्ट क्लिक दबाकर अपने माउस को ड्रैग करना है ऐसे अंदर की तरफ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये depth हम यहाँ पर रियल में देख पा रहे हैं इस 3D स्पेस के अंदर। इसको पूरा मैंने दबा दिया तो वो खत्म हो गया, और इसको मैं जैसे बाहर कर रहा हूँ तो ये इस टाइप से इफेक्ट दिखना हमें शुरू हो गया। तो लगभग मैंने इतना रखा है इसमें। अब आप सोच रहे होंगे इसमें हम कलर टेक्सचर कैसे अप्लाई करेंगे, तो वो भी बहुत ईजी है। सिंपली आप Bump Map, depth map के नीचे Bump Map ये हमें यहाँ दिखा रहा है, इसको सेलेक्ट कीजिए और सिंपली प्रॉपर्टीज में यहाँ क्लिक कर सकते हैं, या फिर विंडोज में जाइए, प्रॉपर्टीज में यहाँ क्लिक कर देंगे आप, तो ये इसकी प्रॉपर्टीज हमें यहाँ शो कर रहा है, जिसमें हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है डिफ्यूज के बाजू में एडिट टेक्सचर, यहाँ पर क्लिक करेंगे हम, तो ये हमें पूछ रहा है कुछ, तो हम सिंपली यहाँ ओके में क्लिक करेंगे। ओके में क्लिक करने के बाद ये जो Bump Map था हमारा वो एक नए विंडो में ओपन हो गया है। तो हम वापस से अपने ब्रिक कलर मैप जहाँ पर हम ये सारा काम कर रहे हैं तो उस टैब को यहाँ सेलेक्ट करेंगे और लेयर पैनल को यहाँ पर हम एक्टिव करेंगे, जिसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज़ कर सकते हैं F7, या सिंपली आप यहाँ लेयर्स में क्लिक कीजिए और ये जो कलर मैप मास्टर वाली जो लेयर है इसको आप सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर इसकी लेयर विजिबिलिटी को ऑन कीजिए और कंट्रोल ए करेंगे। यहाँ पर कंट्रोल ए करने के बाद सिंपली एडिट में जाएंगे, कॉपी, कॉपी करने के बाद वापस से कलर मैप मास्टर की लेयर विजिबिलिटी को हम यहाँ ऑफ कर देंगे। Bump Map वाले टैब को क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद एडिट में जाएंगे, पेस्ट, तो ये हमारा कलर मैप यहाँ पेस्ट हो गया। इसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, फाइल में जाना है, सेव, इसमें क्लिक करना है और वापस से अपने ब्रिक कलर मैप लो जो टैब है हमारा यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये कलर मैप हमारा यहाँ अप्लाई हो चुका है। अब ये बैकग्राउंड में हम कुछ कलर दे देते हैं इसमें ताकि हमें ये थोड़ा देखने में और अच्छा लगे। तो मैं एक न्यू लेयर ले रहा हूँ जिसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज़ करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट एन, इसको मैंने नाम दे दिया बीजी और इसमें हम एक कलर फिल करेंगे। तो फोरग्राउंड कलर जो है हमारे यहाँ सेट फोरग्राउंड कलर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कलर पिकर हमारे सामने ओपन हो गया, ये छोटा सा विंडो कलर पिकर का। यहाँ से हम एक कलर ले लेते हैं और ओके में हमने क्लिक किया यहाँ और सिंपली यहाँ पर इस बीजी वाले लेयर में कलर फिल करेंगे ऑल्ट बैक स्पेस दबाकर। और ये जो सिलेक्शन हमारा बना हुआ है यहाँ पर इसको मैंने डीसेलेक्ट नहीं किया था, तो कीबोर्ड में सिंपली कंट्रोल प्लस डी इसको आप दबा देंगे और वापस से अपने Bump Map वाले लेयर को आप यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए और 3D पैनल को आप यहाँ क्लिक कीजिए या यहाँ क्लिक कीजिए या फिर विंडोज से 3D यहाँ क्लिक करेंगे और अपने सीन वाले ऑप्शन को यहाँ सेलेक्ट कीजिए और सिंपली ऑर्बिट 3D कैमरा यहाँ क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो ये हम यहाँ पर इस वॉल में 3D depth को देख पा रहे हैं। यदि आपको अब यदि इस कलर मैप में आप कुछ और एडिशन करना चाहते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं, तो कैसे लिखेंगे? वापस से हम अपने Depth Map वाले इस आइकन को क्लिक करेंगे और इसके नीचे Bump Map, और ये जो छोटा सा आइकन हमें दिखा रहा है यहाँ, यहाँ क्लिक करेंगे डबल क्लिक, और डिफ्यूज के अंदर हम यहाँ क्लिक करेंगे, एडिट टेक्सचर यहाँ क्लिक करेंगे हम वापस से। तो ये वापस से हमारा ये टैब यहाँ ओपन हो गया और यहाँ पर हम जो भी चेंजेस करेंगे वो वहाँ हमारे अपडेट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर एक काम करते हैं, लेयर पैनल को एक्टिव करते हैं, एफ सेवन दबाएंगे, यहाँ पर हम एक टेक्स्ट लिख लेते हैं। टेक्स्ट टूल को मैं यहाँ एक्टिव कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक टेक्स्ट को टाइप कर लिया और इसके साइज़ को हम यहाँ छोटा कर देते हैं, बहुत बड़ा साइज़ है ये, और इसकी पोजीशन को मैं यहाँ सेट कर देता हूँ कुछ ऐसा। और यहाँ पर हम डबल क्लिक करेंगे Depth Map के बाजू में यहाँ पर, या फिर आप सिंपली Depth Map वाली लेयर जो टेक्स्ट लेयर है इसको सेलेक्ट कीजिए और एफएक्स के अंदर यहाँ जाएंगे ब्लेंडिंग ऑप्शन, जिसमें अंडरलाइंग लेयर में ये जो हमें लेफ्ट साइड का जो स्टॉप दिखा रहा है यहाँ पर, यहाँ पर ऑल्ट दबाकर इसको हम ब्रेक करेंगे ऐसे। ये देखिए, इसको जैसे ही ऑल्ट दबा के मैंने ब्रेक किया, ये दो पार्ट में ब्रेक हो गया यहाँ, और लेफ्ट क्लिक की मदद से हम इसे ऐसे ड्रैग कर रहे हैं तो ये हमारे पीछे वाले बैकग्राउंड के साथ ये ब्लेंड हो रहा है, लेकिन ये काफ़ी शार्प हमें दिख रहा है यहाँ पर। तो इसकी ऑपेसिटी को हम यहाँ पर थोड़ा कम कर सकते हैं ऐसे 70% मैंने यहाँ रख दिया। और इसके बाद इसमें यदि आप कोई और टेक्सचर्स लगाना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करिए आप कस्टम शेप्स, और कस्टम शेप्स में हम यहाँ पर बहुत सारे हमारे पास कुछ शेप्स हैं, तो जिसमें एक बर्ड के शेप को मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ और सिंपली अपने इस कैनवास में यहाँ पर शिफ्ट दबाकर ऐसे इस शेप को यहाँ क्रिएट कर लेते हैं। और मूव टूल की मदद से मूव टूल को हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ और इसकी पोजीशन को हम यहाँ ऐसा रख देते हैं और इसके कलर को हम यहाँ चेंज करेंगे। तो इस शेप लेयर की कलर को चेंज करने के लिए सिंपली आप यहाँ डबल क्लिक कीजिए थंबनेल के ऊपर और इसको हम वाइट कर रहे हैं यहाँ, ओके में क्लिक करना है और एफएक्स के अंदर हम जाएंगे ब्लेंडिंग ऑप्शन और अंडरलाइंग लेयर के लेफ्ट साइड में ये जो हमारे बार दिखा रहा है यहाँ पर, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे ऑल्ट दबाकर और इसको ऐसे दो पार्ट में ब्रेक करके सिंपली लेफ्ट क्लिक की मदद से हम इस शेप लेयर को पीछे वाले बैकग्राउंड के साथ यहाँ पर ब्लेंड कर रहे हैं। इसको भी हम थोड़ा सा यहाँ स्लाइड करेंगे ऐसा, इसको थोड़ा और ले लेते हैं ऐसा, और जो ऑपेसिटी है इस वैल्यू को भी हम यहाँ थोड़ा कम करते हैं और सिंपली ओके में क्लिक करते हैं। इसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, फाइल में जाना है, सेव। इसको जैसे हमने सेव किया तो ये जो हमारा ये वाला जो टैब था यहाँ पर वो अपडेट हो गया। तो वो टेक्सचर हमने जो अभी वहाँ क्रिएट किया था वो यहाँ अप्लाई हो गया। इसको आप रोटेट करके देख सकते हैं। 3D पैनल को आप पहले सेलेक्ट कर लीजिए, ये Bump Map सेलेक्ट ना हो, सीन को आपको सेलेक्ट करना है सबसे पहले, और उसके बाद सिंपली इसको हम रोटेट करके ऐसे देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हमने Photoshop में Bump Map को कैसे यूज़ किया जाता है और Depth Map को कैसे यूज़ किया जाता है, उसका क्या यूज़ है, उस यूजेस के बारे में और उसको कैसे क्रिएट किया जाता है उसके बारे में जाना। अब जैसे आप इसमें हमें depth काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है तो इसके depth वैल्यू को कम करने के लिए वापस से हम क्या करेंगे, Depth Map में यहाँ क्लिक करेंगे और ये जो स्केलिंग है इसकी जी एक्सिस की, इसको थोड़ा सा कम कर देंगे ऐसा, लगभग इतना मैंने कर दिया। वापस से सीन ऑप्शन को हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं और इसको रोटेट करके हम यहाँ देख सकते हैं इसे। और इसको अगर हमें डॉली करना है तो सिंपली ऐसा करके देख सकते हैं हम। मैं एक चीज़ आपको और बोलना चाहूँगा यहाँ पर, बेसिकली Bump मैप और जो depth map है और Normal मैप जो हम Photoshop के अंदर क्रिएट कर रहे हैं, बेसिकली वो थ्री डी एप्लीकेशंस के लिए ज़्यादा यूज़ होता है उसका। बेसिकली जैसे माया हो गया, थ्री डी एस मैक्स हो गया, Zbrush हो गया, जो texturing के जो भी एप्लीकेशंस हैं थ्री डी, उसमें depth map, normal map, bump map का यूज़ किया जाता है। सो ये इन्फॉर्मेशन मेरे को आपको देना था। यदि आपको ये Tutorial पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। Thank you friends for watching my video.